हेलो एवरीवन, आज बनाएंगे healthy और healthy के साथ टेस्टी bathue ka raita. तो ऐसी और टेस्टी और healthy रेसिपीज़ के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और सामने दिए गए बेल आइकन पर प्रेस करें ताकि मेरी सारी लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले देखने को मिले। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बनाना। तो bathue ka raita बनाने के लिए सबसे पहले 250 से 300 ग्राम बथुए को डंडियों से अलग करके साफ़ कर लेंगे, अच्छे से पानी से वॉश कर लेंगे। तो इस तरह से साफ़ करके धोकर अच्छे से तैयार कर लेंगे। तो इस तरह मोटा-मोटा कट करने के बाद अब एक कढ़ाई या पैन में 100 ml पानी लेंगे और इसमें कटा हुआ bathua डालेंगे। गैस ऑन करेंगे और लो फ्लेम पर 3 से 4 मिनट बथुए को स्टीम में पकने देंगे। बीच में एक बार चला दें। तो 4 मिनट हो गए हैं, bathua पक चुका है। जब ये हल्का ठंडा हो जाए तो इन्हें फाइन पीस लेंगे। पीसने के बाद अगर इसे कप से मेजर करेंगे तो ये हाफ कप होगा। अब बनाएंगे हम रायते के लिए एक masala. तो उसके लिए सबसे पहले एक बोल में 1 टीस्पून काला नमक लेंगे। इसी के साथ डालेंगे 1 टीस्पून भुना ज़ीरा पाउडर, हाफ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर, 1/4 टीस्पून काली मिर्च पाउडर और 1/4 टीस्पून लौंग का पाउडर। अगर लौंग का पाउडर ना हो तो 5 से 6 लौंग को फाइन कूट लें। अदरक कूटने वाले में कूट सकते हैं, ये इजीली पिस जाता है उसमें। तो इस तरह अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो तैयार है हमारा raita masala. अब एक बोल में 1 कप विस्की हुई दही लेंगे। इसी के साथ डालेंगे हाफ कप पिसा हुआ बथुए का पेस्ट। टेस्ट को बढ़ाने के लिए डालेंगे हाफ टी स्पून पिसी हुई चीनी और 1/4 टीस्पून नमक। नमक ध्यान से डालेंगे और टेस्ट के हिसाब से, क्योंकि जो raita masala बनाया है उसमें भी नमक है। तो इस तरह मिक्स करने के बाद अब इसमें देंगे एक Tadka. तो इसके लिए एक पैन में 1 टीस्पून घी गर्म करेंगे। जब घी गर्म हो जाए तो डालेंगे हाफ टी स्पून ज़ीरा, 2 पिंच हींग और 1 से 2 बारीक कटी हुई हरी मिर्च। हल्का सौटे करेंगे और डालेंगे 1 साबुत लाल मिर्च, तोड़कर डालेंगे और गैस ऑफ कर देंगे। और अब इसे रायते पर डालेंगे, मिक्स करेंगे। और अब जो masala हमने तैयार करके रखा था उसे टेस्ट के अकॉर्डिंग डालेंगे या हाफ टी स्पून भी डाल सकते हैं। तो तैयार है सर्दियों में बनने वाला bathue ka raita. तो ट्राई करें और हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक आप इसे बनाएं और एंजॉय करें।